एक बार फिर पाकिस्तान की घिनोनी करतूत का वीडियो सामने आया है पाकिस्तानी जेल में यातना से सताए भारतिय नेवी के पूर्व अधिकारी कुल भूशन जादव का एक वीडियो आज जारी हुआ वीडियो पाकिस्तान की उस सेना के है जो खुद आतम को पालती पोस्ती है जेल में बंध जादव से जबरदस्ती कुछ बातें कबूल वाई गई है कई कैमरों से शूट किये गए इस वीडियो में खामिया ही खामिया हैं, जूट ही जूट हैं जबरदस्ती बुलवाए गए इन जूटे बयानों के आधार पर पाकिस्तान ने एक बार फिर कुल भूशन जादव मामले में अपना जूटा प्रोपेगेंडा चराया है कुल भूशन पर पाकिस्तान की और से ये दूसरा वीडियो है जिसे पाकिस्तान की सेना कुल भूशन का कबूल नामा बता रही है पाकिस्तान के जूटे वीडियो की परत दरपरत खोलेंगे लेकिन पहले आपको बताते हैं कि कुलभोशन का पूरा मामला है किया मुंबई के रहने वाले कुलभोशन जाधव भारतीय नौसेना के पूर्व अफसर है नौसेना से हटने के बाद कुलभोशन जाधव अपना बिजनेस कर रहे थे लेकिन पाकिस्तान ने कुलभोशन जाधव को भारत के लिए जासूसी करने के आरोप में पकड़ लिया पाकिस्तान का जूटा दावा है कि उसने कुलभोशन को बलुचिस्तान में जासूसी करते पकड़ा जबकि भारतीय सरकार के मताबिक कुलभोशन इरान में था भारत की इस बयान का समर्थन जर्मनी के एक पूर राजनेग ने भी किया है यही नहीं पाकिस्तान की सेना ने बिना सबूत और अंतराश्टिय नियमों की अंदेखी कर कुल भोशन को फासी की सजा सुनाई पाकिस्तान की सेना से जारी किया गया वीडियो 9 मिनट 50 सेकिंड का है इस वीडियो में हर दो लाइनों के बाद कट दिखते हैं जैसे कुछ छिपाने की कोशिश की गई हो आपको यहां बता दें कि कुल भोशन का पुराना यानि पहला वीडियो 6 मिनट का था और उसमें 100 से ज़्यादा कट थे पाकिस्तान के जूट के इस वीडियो में एक नई बात है पूरे वीडियो को कई कैमरों से शूट किया गया है बीच बीच में वीडियो एडिटिंग छिपाने के लिए कुछ अलग विज्वल लगाये गए है वीडियो को देखकर एक बात और साफ होती है कुलबोशन जैसे किसी टेली प्रॉम्टर को पढ़ रहे है दरशकों के लिए यहां यह जाना जरूरी है कि टेली प्रॉम्टर के जरिए बोलने वाले को स्किट दी जाती है यह कैमरे के ठीक उपर लगा होता है देखने में लगता है कि शक्स कैमरे को देखकर बोल ला है जबकि वो टेली प्रम्टर पढ़ता है यानि पाकिस्तान की सेना ने कुल भोशन को जो लिख कर दिया वो उन्हें मजबूरी में पढ़ना पढ़ा वीडियो में एक बात और गौर करने वाली है यानि जैसे दया याचिका को ही पाकिस्तान ने जबरदस्ती पढ़वा दिया और उसे नाम कबूल नामा दे दिया जाधव के मामली में अब तक क्या क्या हुआ है आपको बता दें कि जाधव का मामला हे की अंतराष्ट्रे अदालत में चल लाहा है इंटरनेशनल कोर्ट ने कहा है कि जब तक ये साबित ना हो कि कुलभोशन जासू से उसे सजा ना दी जाए यही नहीं कोर्ट ने पाकिस्तान को सुनवाई के दोरान कुलभोशन का जूटा कबूल नामा वीडियो दिखाने से मना कर दिया था लेकिन अब पाकिस्तान ने एक बार फिर दूसरा जूटा वीडियो चारी कर दिया है ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे